Chapter 21 advertising and democracy का ये सेकंड पार्ट है। इससे पहले हमने इसका फर्स्ट पार्ट कर लिया है। आपको दोनों पार्ट वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। आपने वीडियो को कंप्लीट देखना है। जब आप वीडियो कंप्लीट देखते हो तो अच्छे से समझ में आता है और कमेंट करके मुझे बताना है कि किस किस ने वीडियो को कंप्लीट देखा है और आपको वीडियो कैसा लगा। तो सेकंड पार्ट हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं, अफेक्ट ऑफ ADVERTISING। पिछले जो फर्स्ट पार्ट में हमने किया था कि ADVERTISING क्या होती है और कैसे होती है ये, और सोशल या पब्लिक सर्विस ADVERTISING क्या होती है। और अब हम देखेंगे कि effect, affects of ADVERTISING, ADVERTISING का क्या प्रभाव पड़ता है वो देखेंगे हम। ADVERTISING through TV program and newspaper enable us to afford luxuries because without ADVERTISING they would be very expensive. ADVERTISING जो टीवी के थ्रू आती है या न्यूज़पेपर के थ्रू आती है, उसने हमें जो लोगों को क्या दिया है भाई, लग्जरीज दी हैं, यानी कि आराम दिया है आप ये कह सकते हैं, या फिर मज़ा दिया है, ठीक है। क्या क्यों दिया है? Because without ADVERTISING they would be very expensive. अगर ADVERTISING नहीं होती तो ये सारी चीज़ें बहुत महंगी होती। जो टीवी पे जो प्रोग्राम आते हैं वो बहुत महंगे होते हैं, हमें बहुत ज़्यादा पे करना पड़ता उन्हें देखने के लिए, या न्यूज़पेपर के लिए बहुत ज़्यादा पैसे देने पड़ते। मगर ADVERTISING के कारण हमें टीवी के प्रोग्राम और न्यूज़पेपर आसानी से मतलब सस्ते उस पर मिल जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो टीवी पे ADVERTISING आती हैं और वो उसके उन्हें जो टीवी प्रोग्राम जो बनाते हैं उन्हें उसके पैसे मिलते हैं, इसलिए फिर वो हमें आ, मतलब सस्ते में हमें देखने को मिल जाता है। Media gets most of its revenue from publicity and hence try to make their medium a popular place for communicating advertisement, advertisement to the people before any information और एंटरटेनमेंट प्रोग्राम। और मीडिया गैस मोस्ट मीडिया जो होता है, यानी कि जो भी टीवी है, न्यूज़पेपर है, वो उसको कहाँ, वो कहाँ से पैसा कमाता है? वो अधिकतर पैसा पब्लिसिटी से कमाता है। जब उस पर उसका मतलब टीवी पे अखबार में क्या आती हैं, एडवर्टीज़मेंट आती हैं, उसके मीडियम से वो आ, क्या करता है भाई, पैसा कमाता है। Try to make their medium a popular place for communicating advertisements to the people before any information और एंटरटेनमेंट प्रोग्राम। जब भी हम कोई प्रोग्राम देखते हैं टीवी पे, कोई इन्फॉर्मेशन का प्रोग्राम या एंटरटेनिंग प्रोग्राम देखते हैं, नाटक वगैरह देखते हैं, तो उससे पहले क्या आ जाती है भाई, एडवर्टीज़मेंट आ जाती है, क्योंकि टीवी को, अखबार को उसी से ही पैसा मिलता है। ADVERTISING persuade some people to buy even those things that they do not need and hence. और एडवर्टीज़मेंट के कारण कुछ कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि कुछ लोग ऐसी चीज़ें खरीद लेते हैं जिनकी उनको ज़रूरत भी नहीं होती। एडवर्टाइ एडवर्टीज़मेंट देख के वो ऐसी चीज़ें खरीद लेते हैं जिनकी लोगों को ज़रूरत नहीं होती। It leads to wasteful expenditure, इसके कारण उनका जो क्या होता है भाई खर्चा, बिना बात का खर्चा हो जाता है। Another problem related with advertising is quack और फॉल्स ADVERTISING। और दूसरी जो प्रॉब्लम है ADVERTISING के साथ वो क्या है, क्वैक और फॉल्स ADVERTISING, यानी कि धोखा देने वाली ADVERTISING, धोखा देने वाली एड्स। कैसे करती हैं कंपनीज ये? Strict rules are needed to protect the innocent customer from misleading promises like height increase, immediate weight loss etcetera. अब स्ट्रिक्ट रूल्स, सख्त रूल बनाने चाहिए ऐसे जो, जो क्वैक या फॉल्स ADVERTISING है, नकल मतलब धोखा देने वाली जो एडवर्टाइजमेंट है उनको रोकने के लिए मतलब सख्त रूल बनाने चाहिए। इससे जो इनोसेंट कस्टमर हैं, ग्राहक हैं, ठीक है, उनको ये क्या करती है भाई, मिसलीड करती हैं, गलत जानकारी देती हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल, जैसे कि हाइट इंक्रीज़ की कोई आ जाए अगर एडवर्टीज़मेंट, देखो हाइट इंक्रीज़ कोई भी दवाई खा के नहीं होती, मगर वो एडवर्टीज़मेंट दे दे के मतलब लोग उसके बहकावे में आ जाते हैं और दवाई खानी शुरू कर देते हैं अपनी हाइट बढ़ाने के लिए। ऐसी इमीडिएट वेट लॉस, ये दवाई खाओ आपका मतलब दस दिन में ही इतना दस किलो वेट कम हो जाएगा, इस तरह की एडवर्टीज़मेंट होती हैं धोखा देने वाली, इनको रोका जाना चाहिए, बैन लगाना चाहिए इन पर, स्ट्रिक्ट रूल्स इनके खिलाफ बनने चाहिए। Government laws must protect the interest of the consumer. जो गवर्नमेंट के कानून हैं वो कंज्यूमर यानी कि जो ग्राहक हैं उनके जो हितों को देखकर उनका, उनकी प्रोटेक्शन करनी चाहिए, यानी कि जो भी ग्राहकों के हित हैं, भलाई है, गवर्नमेंट के रूल्स उनकी रक्षा करनी चाहिए, ठीक है, गवर्नमेंट के रूलों को। Many companies distribute sample of their product free of cost to the customer to hook them to their products. और कई कंपनीज ऐसी रणनीति भी बनाती हैं कि वो जो अपने जो प्रोडक्ट हैं वो कस्टमर को शुरू शुरू में फ्री में देती हैं, ताकि जो कस्टमर है वो उनके साथ हुक हो जाएँ, यानी कि उनके साथ अटैच हो जाएँ, ठीक है। जैसे जब जियो की कंपनी आई थी तो जियो ने भी क्या दिया था भाई, शुरू में सिम क्या दी थी, फ्री दी थी, और अब जियो क्या बन चुकी है भाई, एक तरह से नंबर वन कंपनी बन चुकी है, ठीक है। तो ऐसे कुछ कंपनी ऐसे भी करती है, शुरू शुरू में क्या देती है, प्रोडक्ट अपना फ्री में बांटती है कस्टमर्स को। अब do you know में क्या है, ADVERTISING has become a market of its own and it offers a large number of jobs along with providing information to people. ADVERTISING has become a market of its own. ADVERTISING भी अब एक क्या बन गई है, एक तरह मार्केट बन गई है, बाज़ार बन गई है, और it offers a large number of jobs. और एडवर्टी-, ADVERTISING में क्या होता है भाई, बहुत सारी नौकरियाँ दी हैं इसने लोगों को, और साथ साथ क्या दिया है भाई, इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड कराती है एडवर्टाइजमेंट, ठीक है। एडवर्टीज़मेंट से क्या मिलती है भाई, भाई एक बाज़ार बन चुका है, मतलब इससे कई लोगों को नौकरियाँ मिली हैं और इससे लोगों को इन्फॉर्मेशन भी मिलती है। अब आ गया ADVERTISING AND DEMOCRACY। अब इसको पढ़ते हैं हम, इसमें क्या है। In this chapter we have read about the social and public service advertisement. और हमने इस चैप्टर में uh, क्या पढ़ा है भाई, सोशल और पब्लिक सर्विस एडवर्टीजमेंट के बारे में पढ़ा था फर्स्ट पार्ट में। These types of advertisement strengthen the democracy of a country. इस तरह की जो सोशल एडवर्टीजमेंट होती है वो डेमोक्रेसी ऑफ कंट्री, कंट्री की जो डेमोक्रेसी को, लोकतंत्र को मजबूत बनाती है। In democratic setup every individual और manufacturer can advertise advertise his product which is only possible by spending huge money. और डेमोक्रेटिक जो सेटअप में, जो हमारा जो डेमोक्रेटिक देश है, लोकतंत्र देश है, और उसमें सभी जो भी कोई व्यक्ति है या फिर वो कोई माल बनाने वाला है, ठीक है, फैक्ट्री लगाने वाला या कोई भी प्रोडक्ट बनाता है, वो अपना जो एडवर्टाइज, वो अपने माल का एडवर्टीजमेंट कर सकता है, ठीक है, विच इज़ ओनली पॉसिबल। और ये तभी संभव होता है जब वो क्या करे, ह्यूज मनी, ज़्यादा पैसा खर्च करे, पैसा लगाए एडवर्टीजमेंट पे और अपने माल की वो एडवर्टीजमेंट कर सकता है। But what happens to a person who makes sweets और samosas at home and sells them from door to door. एक तरफ तो ये है कि भाई बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं वो एडवर्टीज़मेंट करती हैं और पैसा लगाती हैं और एडवर्टीज़मेंट करती हैं, उनके पास पैसा है। मगर दूसरी तरफ उस आदमी के साथ क्या होगा जो स्वीट बनाता है, मिठाई बनाता है और समोसा बनाता है, अपने घर पे ही बनाता है और उसको मतलब डोर टू डोर बेचता है। These small businesses do not have the money to spend on advertising. और इस तरह के जो छोटे-छोटे बिजनेस हैं उनके पास एडवर्टाइजिंग के लिए पैसा नहीं है, वो पैसा खर्च नहीं कर सकते इस पर क्योंकि उनके पास इतना पैसा नहीं है। They depend on word of mouth publicity. वो किस पे डिपेंड करते हैं भाई, वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी पे। यानी कि जैसे मान लो किसी ने किसी के समोसे खाए और उसने अपने पड़ोसी को बता दिया कि भाई उसके समोसे बहुत अच्छे हैं, यानी कि वो उसकी पब्लिसिटी कौन करती है भाई, पब्लिक ही करती है, अपने मुंह से दूसरे को बताना, इसको ही बोल देते हैं भाई word of mouth. But they have to compete against highly advertise item that make people believe that branded and packaged goods are better. मगर जो ये लोग होते हैं, जो मतलब आप कह सकते हैं छोटे-मोटे जो समोसे, मिठाई वगैरह या ऐसी चीज़ें बनाते हैं जो एडवर्टीज़मेंट नहीं कर सकते, उनको मुकाबला करना पड़ता है किसके साथ? हाईली एडवर्टी एडवर्टाइज आइटम जिनकी बहुत ज़्यादा ऐड होती है, उन आइटम्स के साथ मुकाबला करना पड़ता है। और जो डेट में और जो ये जो एडवर्टाइज जिसकी एडवर्टाइज आती है मतलब ऐड आती है जिसकी, लोग उस पर विश्वास कर लेते हैं और उस कहते हैं कि भाई ये जो ब्रांडेड है और ये जो पैकेज गुड्स हैं, ये इनसे खुले जो सामान से ज़्यादा अच्छे होते हैं। Porridge available at the local corner shop has to compete against porridge carrying a brand name. अगर कोई दलिया है, जैसे दलिया आपको पता होगा, खाया होगा आपने, गेहूँ का दलिया बनता है, वो लोकल कॉर्नर शॉप में भी मिल जाता है, लोकल शॉप में भी मिल जाता है, मगर वही दलिया अगर कोई कंपनी ब्रांड नेम बनाकर बाज़ार में बेचती है तो अब वो लोकल वो क्या हो जाएगा, उस मतलब वो उसके साथ कंपटीशन नहीं कर पाएगा, इस कंपनी का ही माल ज़्यादा बिकेगा क्योंकि उसका एक ब्रांड है, उसने एडवर्टीज़मेंट की है। The small businesses fail to convince the people that they can buy quality goods even if they do not carry a brand name on the package. जो छोटे छोटे बिजनेस होते हैं वो असफल हो जाते हैं और लोगों को कन्विंस नहीं कर पाते, लोगों को वो नहीं समझा पाते कि वो भी अच्छी चीज़ें बेच सकते हैं। Even if they do not carry a brand name, उनके पास कोई ब्रांड नेम नहीं है फिर भी वो अच्छी चीज़ें बेच सकते हैं, मगर वो ऐसा पब्लिक को समझाने में असफल हो जाते हैं जो छोटे छोटे बिजनेस होते हैं बिना एडवर्टीज़मेंट के। Most people opt to buy packaged item believing them to be better than the item sold without packaging. For example gram flour यानी कि बेसन, सेमोलिना यानी कि सूजी एटसेट्रा। और अधिकतर लोग ये विश्वास करते हैं और ये ख़रीद लेते हैं जो पैकेज्ड आइटम है, जो पैकेट बंद आइटम है उनको ख़रीदने में विश्वास करते हैं और वो सोचते हैं कि जो ये विदाउट जो पैकिंग आइटम होता है वो इतने अच्छे नहीं होते। जैसे कि बेसन है और सूजी है, लोग कई लोग खुली बेसन और खुली सूजी नहीं खरीदते, वो सिर्फ पैकेट वाली ही बेसन और सूजी खरीदते हैं। Whereas commonly we see that open grounded item from a local shop chakki may of better quality than the packed ones. और कई बार ऐसा भी होता है, वेर एज जबकि अधिकतर ऐसा ही होता है, हम देखते हैं कि जो हमें लोकल शॉप में या चक्की में जो आटा या बेसन या कोई दूसरी चीज़ मिल जाती है वो ज़्यादा अच्छी होती है उन पैकेज आइटम से, ठीक है, जो जिनकी पैकिंग करी गई है उन आइटम से ज़्यादा अच्छी होती है। बस वो पैकिंग आइटम इसलिए बिक जाती है क्योंकि उसकी एडवर्टीज़मेंट होती है।
Do you know में क्या है? The date of expiry and date of manufacture of any item must be checked before buying. ये बहुत इंपॉर्टेंट है डेली लाइफ के लिए। जब भी आप कोई सामान खरीदो तो उसकी डेट ऑफ एक्सपायरी और डेट ऑफ मैन्युफैक्चर ज़रूर चेक करनी चाहिए, ठीक है। Date of expiry, date of manufacture का मतलब होता है वो सामान कब बना है। मान लो एक ब्रेड का पैकेट है और वो बारह तारीख को बना है और उसकी तो मैन्युफैक्चरिंग डेट हो गई बारह तारीख उसकी, ठीक है, और वो चौदह तारीख को ख़राब हो जाता है, यानी कि एक्सपायरी डेट देनी पड़ेगी। वो कब ख़राब हो जाएगा, बारह को बना चौदह को ख़राब हो जाएगा, तो चौदह उसकी एक्सपायरी डेट आ गई। उसके बाद अगर हम ख़रीद लेते हैं उसको चौदह, मतलब चौदह डेट भी चली गई, हमने पंद्रह को ख़रीदा, तो उस पैकेट को अब ख़रीदने का कोई फ़ायदा नहीं है, उससे हम बीमार पड़ सकते हैं अगर ऐसी चीज़ खाएंगे, ठीक है। तो पहले हमने क्या देखना है भाई, कभी भी आप सामान बाज़ार से ख़रीदोगे तो दो डेट ज़रूर देखनी है। कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ खरीदनी हो, दवाई खरीदनी हो या ब्रेड खरीदना हो या कोई भी ऐसी आइटम खाने पीने की खरीदनी हो, तो उसकी डेट ऑफ एक्सपायरी और डेट ऑफ मैन्युफैक्चर ज़रूर आपने चेक करनी है। Thus brand can create discrimination in the society which is undemocratic and create inequality among the masses. इसलिए जो ब्रांड्स होते हैं, यानी कि जो बड़ी बड़ी कंपनियों के ब्रांड्स होते हैं, वो क्रिएट सोसाइटी में, समाज में भेदभाव उत्पन्न कर देते हैं, which is undemocratic, जो अनडेमोक्रेटिक है, अलोकतांत्रिक है, and create inequality among the masses, जो लोगों के बीच में असमानता पैदा करते हैं, ठीक है। यानी कि जो छोटा मोटा दुकानदार है, छोटा मोटा बिजनेसमैन है, वो अपने, वो उसका माल नहीं बिकता और बड़ी बड़ी कंपनियों का माल बिक जाता है एडवर्टीज़मेंट के कारण। तो एडवर्टीज़मेंट के कारण क्या हो जाती है भाई, डिस्क्रिमिनेशन भी हो जाती है, भेदभाव भी हो सकता है। Another unfortunate impact of adverti- uh, advertising is that uh, it encourages stereotype attitude. और दूसरा जो अनफॉर्चुनेट इसका इम्पैक्ट है, प्रभाव है, वो क्या है, ये स्टीरियोटाइप एटीट्यूड। यानी स्टीरियोटाइप एटीट्यूड का मतलब है, स्टीरियोटाइप का मतलब ऐसा होता है भी ऐसे लोग जिनके कुछ ऐसे विचार हैं, पुराने विचार हैं, यानी कि जो नए विचारों को नहीं लेना चाहते, अपने पुराने विचारों पे ही अड़े रहते हैं, ठीक है, या दूसरे की बात वो नहीं समझते या पक्षपात करते हैं, ठीक है, एक को ज़्यादा अहमियत देते हैं, दूसरे को इतनी अहमियत नहीं देते, ठीक है, इस तरह के लोग को हम स्टीरियोटाइप कह सकते हैं। तो स्टीरियोटाइप एटीट्यूड यही होता है कि भाई दूसरे की बात को, मतलब अपनी पुरानी बातों पे अड़ जाना, दूसरे की नई बातों को या अच्छी बातों को नहीं अपनाना, ठीक है। Some advertisement show a family sitting on the table and the women cooking the food. अब देखो कुछ आप देखो ये इसी के बात में बात कर रहे हैं, स्टीरियोटाइप एटीट्यूड के बारे में बात कर रहे हैं। एग्जाम्पल देखो, सम एडवर्टीज़मेंट, कुछ ऐसी एडवर्टीज़मेंट होती है जिसमें दिखाया जाता है कि भाई फैमिली टेबल पर बैठी है और जो वुमेन है, जो औरत है, वो खाना बना रही है। Another advertisement shows a woman picking up vegetable from the vendor's cart while returning from the office. और दूसरी एडवर्टीज़मेंट में ऐसे दिखाया गया है कि जब एक जो एक लेडीज़ है वो अपने ऑफिस से काम करके वापस आ रही है और वो वेंडर की कार्ट में यानी कि सब्जी बेचने वाले से सब्जी खरीद रही है। The man and invariably shown buying computer और कार्स। और आदमियों को अधिकतर कंप्यूटर और कार कार खरीदते हुए दिखाए, दिखाई देते हैं, मतलब दिखाया जाता है। A man can cook as as well as a woman और a woman may know more about computer than a man. अब एक आदमी भी एक औरत की तरह खाना बना सकता है और एक वुमेन भी क्या कर सकती है भाई, कंप्यूटर का नॉलेज रख सकती है, आदमी से भी ज़्यादा रख सकती है कंप्यूटर के नॉलेज। तो इसी को कहते हैं स्टीरियोटाइप कि भाई ऐसे विचार कि भाई कोई लोग तो ऐसे ही मानते हैं कि भाई लेडीज़ तो घर का काम ही कर सकती हैं, इसके अलावा और कोई वो काम नहीं कर सकती। इसी को ही स्टीरियोटाइप एटीट्यूड बोलते हैं। पुराने विचार, उन्हीं विचारों पर अड़े रहना अपने, जो जिनका अब कोई महत्व नहीं रह गया है। ठीक है, तो इसी को हम स्टीरियोटाइप एटीट्यूड बोलते हैं। अब this type of advertising create gender discrimination and hence is against the basic principle of democracy. और इस तरह की एडवर्टीजमेंट जो हमने अभी देखी है कि भाई लेडीज़ घर का काम कर रही हैं और जो जेंट्स हैं वो कार खरीद रहे हैं और लेडीज़ सब्जी खरीद रही है, तो इस तरह की एडवर्टीज़मेंट क्या करती है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन करती है, यानी कि आदमी और औरत के बीच में क्या करती है भाई, भेदभाव करती है। ठीक है, उनको बराबर नहीं समझती और ये चीज़ डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल के खिलाफ है, डेमोक्रेसी के लोकतंत्र के नियमों के खिलाफ है। Many people can not afford branded item. कई लोग ऐसे होते हैं जो ब्रांडेड आइटम नहीं खरीद पाते, उनके पास इतने पैसे नहीं होते। They feel that they are failing in their duty by not providing a particular brand of flour for their growing children. और वो क्या करते हैं भाई, फीलिंग, वो ऐसा महसूस करते हैं कि वो क्या हो गए भाई, फेल हो गए। ठीक है, ऐसा कि वो अपनी ड्यूटी नहीं कर पाए, अपना कर्तव्य नहीं निभा पाए, क्योंकि उन्होंने अपने बढ़ते बच्चों को एक पर्टिकुलर ब्रांड का वो आटा नहीं दे पाए, क्योंकि उस ब्रांड का आटा महँगा था, इसलिए वो माँ बाप नहीं खरीद पाए, उनके पास इतने पैसे नहीं थे, तो उनके मन में ये फीलिंग आएगी कि भाई हम अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं कर पाए। They may not be able to afford a branded shirt for an official meeting. और ना ही वो अपनी, मतलब जिनके पास पैसा नहीं है ज़्यादा, वो मान लो उन्होंने कोई मीटिंग वगैरह करनी है तो वो अच्छी शर्ट, ब्रांडेड शर्ट नहीं खरीद सकते। They start developing a feeling of in inability और उनके जो दिमाग में जो वो फील करना शुरू कर देंगे, वो क्या शुरू कर देंगे कि वो इतने सक्षम नहीं है, वो इतने योग्य नहीं है, उनके मन में गलत भावना आनी शुरू हो जाएगी। This create distance between the rich and the rich and the poor और इससे क्या होगा भाई, अमीरों और गरीबों के बीच में एक डिस्टेंस और बढ़ जाएगा। It is against democracy where everyone should enjoy equality irrespective of his or her social or economic status. और इसके कारण क्या होगा भाई, और ये क्या है, DEMOCRACY के विरुद्ध है, DEMOCRACY के खिलाफ है, क्योंकि DEMOCRACY में क्या होता है, सभी को इक्वल समझा जाता है, चाहे वो औरत हो चाहे वो आदमी हो, और उसका सोशल और इकोनॉमिक स्टेटस मतलब इक्वल समझा जाता है DEMOCRACY में कि इक्वल होना चाहिए। उसका जो सामाजिक जो है और जो उसके पास धन संबंधी जो जितना भी धन है वो सबके पास लगभग बराबर होना चाहिए, DEMOCRACY तो ये कहती है। मगर इसके कारण क्या होता है भाई, रिच और पुअर के बीच में डिस्टेंस और भी बढ़ जाता है। अब हम पढ़ेंगे कंज्यूमरिज्म के बारे में। A consumer is a person who buys and paying the price for some goods or services, insurance, transport, electricity, banking etcetera. तो कंज्यूमर क्या होता है, कंज्यूमर एक ऐसा पर्सन है जो चीज़ खरीदता है, पैसे देता है चीज़ खरीदने के लिए या फिर कोई सर्विस खरीदने के लिए, जैसे कि इंश्योरेंस की सर्विस है, ट्रांसपोर्ट की सर्विस है, इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिसिटी है, बैंकिंग है। In the good old days there are a direct relationship between the seller and the consumer और बायर। पुराने दिनों में क्या होता था कि सेलर यानी कि बेचने वाले और ख़रीदने वाले के बीच में डायरेक्ट रिलेशनशिप होती थी, सीधा संपर्क होता था दोनों के बीच में, सीधे संबंध थे उनके। आदमी क्या करता था, कंज्यूमर क्या करता था, दुकान में जाता था चीज़ खरीदने के लिए, तो उनके साथ रिलेशन बन जाती थी दुकानदार के साथ। The seller exhibit his goods, जो सेलर है बेचने वाला वो अपनी चीज़ें दिखाता था, और जो बायर है thoroughly examine them before purchasing, और उसको आसानी से मतलब पूरा अच्छी तरह से देख के उस चीज़ को फिर ख़रीदता था buyer. The consumer was treated respectfully and bond was established between the seller and the consumer. जो कंज्यूमर है उसको अच्छे से ट्रीट किया जाता था, रिस्पेक्टफुली उसके साथ व्यवहार किया जाता था, और आ, क्या सेलर और कंज्यूमर के बीच में एक अच्छा संबंध बन जाता था। But the times change with commercialization and the buyer came to be refer to As a consumer. अब जैसे जैसे जो समय बीतता गया कमर्शलाइजेशन हो गई, यानी कि कंपटीशन हो गया, सभी कंपनी अपना अपना माल बेचने के लिए होड़ लग गई सभी की। और तो क्या हुआ कि अब सिर्फ बायर को, ख़रीदने वाले को सिर्फ एक कंज्यूमर ही समझा जाने लगा। The personal relationship between the buyer and the seller has ended. जो बायर और सेलर के बीच में जो व्यक्तिगत संबंध थे वो क्या हो गए, ख़त्म हो गए। Sometime a shopkeeper or a manufacture manufacturer cheats us by charging more for a commodity और give giving us poor quality goods. और कभी-कभी ऐसा होता था कि होता है कि कोई दुकानदार या कोई कंपनी जो मैन्युफैक्चर करती है कोई सामान को, वो हमें धोखा दे देती है और हमें महँगी, वो चीज़ महँगी दे देती है, ज़्यादा हमसे चार्ज कर लेती है, या फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो क्वालिटी ख़राब दे देती है, पुअर क्वालिटी की चीज़ हमें दे देती है। Many companies give a lot of information about the good point of the product but fail to supply the necessary information like safety, durability, after sale service और its effect on health और environment that a consumer needs to know. बहुत सारी कंपनियाँ ऐसी हैं जो अपनी जो चीज़ें होती हैं उसके गुड पॉइंट तो सारे बता देती है, मगर उसकी जो नेसेसरी इन्फॉर्मेशन देनी होती है, ज़रूरी इन्फॉर्मेशन देनी होती है, वो नहीं देती। जैसे कि सेफ्टी क्या है उस चीज़ की, ड्यूरेबिलिटी वो चीज़ कितना चलेगी, और उस चीज़ को ख़रीदने के बाद उसकी सर्विस कैसी रहेगी, सेल की सर्विस मतलब आफ्टर सेल सर्विस क्या क्या होगी, और उस चीज़ का हमारे स्वास्थ्य पर या पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा, और, और ये सारी चीज़ें कस्टमर को पता होनी चाहिए, मगर कंपनियाँ नहीं बताती। The consumer has to be aware of his right to redress the problem when required. और कंज्यूमर को अपने जो, आ, अपने जो प्रॉब्लम अगर उसके पास कोई आती है तो उसको पता होना चाहिए, उसको निवारण करने का उसको अपने अधिकारों के बारे में पता होना चाहिए। The consumer awareness is low in India due to lack of education and awareness among the masses. जो कंज्यूमर अवेयरनेस, जो ग्राहक है वो हमारे इंडिया में इतना जागरूक नहीं है, क्योंकि इंडिया में एजुकेशन की कमी है और अवेयर लोगों में अवेयरनेस की जागरूक जागरूकता की कमी है। Consumerism is all about protection of the interest of the consumers. Consumerism क्या है कि कंज्यूमर के, ग्राहक के हितों की रक्षा करना ही कंज्यूमरिज्म है। It is a social movement seeking to protect the right of consumer in relation to producer of goods and provider of services. और ये एक सोशल, ये जो कंज्यूमर कंज्यूमरिज्म है, ये एक सोशल मूवमेंट है, एक सामाजिक आंदोलन इसको आप कह सकते हैं कि ये क्या मतलब इसमें क्या होता है भाई, इसमें रक्षा की जाती है किसकी, कंज्यूमर के अधिकारों की रक्षा की जाती है, जो भी माल बनाते हैं या फिर जो भी सर्विस प्रोवाइड करते हैं उनसे। ठीक है, आगे है consumerism is collective consciousness on the part of consumer, businessman, government and society to enhance the consumer satisfaction and social welfare that is in turn will benefit all of us. Consumerism क्या है? एक कलेक्टिव, एक सामूहिक जागरूकता है, यानी कि सभी को इसके बारे में पता होना चाहिए, कंज्यूमर को, बिजनेसमैन को, गवर्नमेंट को, सोसाइटी को, ठीक है, और ताकि उसके हितों की रक्षा हो सके, कंज्यूमर को सेटिस्फेक्शन मिल सके और समाज की भलाई हो सके। Then in turn will benefit all of us, और इससे सभी को ही बेनिफिट मिलेगा, लाभ मिलेगा। The Governor of India has uh, set up Bureau of Indian Standard which was earlier known as ISI. और भारत सरकार ने भी एक, एक ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड बनाया है, जिसमें, जिसको पहले आईएसआई के नाम से जाना जाता था। और इसका काम क्या है? B I S lays down standard of industrial and consumer goods. जितनी भी इंडस्ट्री गुड्स चीज़ें बनती हैं या कंज्यूमर के लिए चीज़ें बनती हैं, ये जो बी आई एस है इसको स्टैंडर्डाइज करता है, इसको स्टैंडर्ड देता है। All food item are standardized by Agmark agricultural produce. और जितने भी मतलब फूड आइटम है उस पर एगमार्क लगाया जाता है। एगमार्क का मतलब है जिस फूड आइटम पे एगमार्क लग जाता है, इसका मतलब ये है कि वो फूड बिल्कुल सेफ है, कंज्यूमर उसको बिना झिझक के इस्तेमाल कर सकता है। तो मेन फीचर ऑफ कंज्यूमरिज्म क्या है, अ, क्या, क्या होता है इसमें, कंज्यूमर, अ, कंज्यूमरिज्म में क्या होता है, दे आर वेरियस कंपोनेंट, कौन कौन से कंपोनेंट उसके बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले है a consumer must be aware of his her right and should protect his right. ये जो कंज्यूमर है, जो ग्राहक है, उसको अपने अधिकारों का पता होना चाहिए और उसको उसकी रक्षा करनी आनी चाहिए। He should raise voice against exploitation. उसको आ, अपने जो अगर कोई एक्सप्लॉइट करता है उसको, अगर मतलब धोखा देता है या फिर गलत इस्तेमाल करता है उसका, तो उसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। She should seek redressal of his complaint. और जो भी उसकी कंप्लेंट्स हैं, जो भी चीज़ों को लेकर कंप्लेंट होती है वो करता है, उसका निवारण होना चाहिए। Voluntary consumer organisation should encourage, guide, assist in safeguarding his interest. और जितनी भी स्वयंसेवी संस्थाएँ हैं कंज्यूमर के हित के लिए, उनको स्वयंसेवी संस्थाओं को एनकरेज करना चाहिए, गाइड करना चाहिए और उनके कंज्यूमर के अधिकारों की, हितों की रक्षा करनी चाहिए। फिफ्थ है government laws must be must protect the interest of consumer. और जो कंज्यूमर के जितने भी हित हैं, ऐसे कानून होने चाहिए कि सरकार, सरकारी ऐसे कानून होने चाहिए जो कंज्यूमर के हितों की रक्षा करे। सिक्स्थ है business houses must adopt a code of conduct for regulating their activities. और जितने भी बिजनेस हाउसेज हैं, बड़े बड़े बिजनेस हाउसेज हैं, उनको क्या करना चाहिए, एक नियम बनाने चाहिए, जितनी भी वो एक्टिविटीज़ करते हैं उनके क्या बनाने चाहिए, नियम बनाने चाहिए, उनको रेगुलेट करने के कुछ नियम बनाने चाहिए, यानी कि वो गलत काम ना करें, वो नियमों पे चलने चाहिए। Consumerism has gradually developed into a powerful force to aid and protect the consumer by applying legal, moral and economic pressure on producer and providers. Consumerism क्या है, अब धीरे धीरे डेवलप हो रही है और एक पावरफुल फोर्स बन रही है, और जिसके कारण कंज्यूमर का अप्लाइंग लीगल मतलब कानूनी तौर पे, मॉरल तौर पे या इकोनॉमिक प्रेशर डाल सकता है अब कंज्यूमर किसके ऊपर, प्रोड्यूसर के ऊपर या प्रोवाइडर के ऊपर, जो माल बना रहे हैं, जो सर्विस दे रहे हैं कंज्यूमर, उसके ऊपर अब प्रेशर डाल सकता है, लीगल प्रेशर, मॉरल प्रेशर और इकोनॉमिक प्रेशर के द्वारा, ठीक है, कंज्यूमर के जितने भी हित हैं उनको रक्षा की जा सकती है। If you feel cheated by a shopkeeper and want to complaint in a consumer court, write an application, attach cash memo, warranty और guarantee card and submit it to the district consumer court. अब देखो सरकार ने हमारे लिए कंज्यूमर कोर्ट बना रखा है। अगर आप कभी चीट ऐसा फील करते हो कि किसी ने आपको चीट कर लिया, गलत सामान दे दिया, ठीक है, जो वादा किया था वो पूरा नहीं किया सामान को लेकर, तो आप उसकी क्या कर सकते हो, उस कंपनी की या उस शॉपकीपर की आप कंप्लेंट कर सकते हो कंज्यूमर कोर्ट में। और आपने कैसे करनी है, एक सिंपल एप्लीकेशन लिखो, उसके साथ उस चीज़ का बिल लगाओ, वारंटी और गारंटी कार्ड लगाओ उसके साथ, और डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर कोर्ट में उसके खिलाफ केस कर दो। Read newspaper daily to be an aware to be an aware consumer and save yourself from being cheated. और रोज़ आप अच्छा एक कंज्यूमर बनने के लिए, एक जागरूक ग्राहक बनने के लिए रोज़ न्यूज़पेपर पढ़ो और अपने आप को मतलब चीटेड होने से बचाओ, धोखाधड़ी से बचाओ कि आपको कोई धोखा ना दे सके। तो ये चैप्टर हमारा हो गया कंप्लीट। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।